जय साई राम, मैं हूं किरण, आप सभी का स्वागत है Pali's Kitchen में। आज हम बनाएंगे आंवला कैंडी, वो भी बिना गैस जलाए, बिना उबाले, जो कि बहुत ही टेस्टी और टेस्टी होने के साथ साथ ये हेल्दी भी है, क्योंकि इसमें भरपूर मात्रा में कैल्शियम और विटामिन सी है। और इसे बनाना इतना आसान है, इतना आसान है कि इसे बड़े क्या बच्चे भी बहुत आसानी से बना सकते हैं। तो चलिए फिर फटाफट से हम रेसिपी को शुरू करते हैं। यहाँ पर हमने लिए आधा किलो आंवले, उसे पॉलीथीन में पैक करके अच्छे से नॉट लगा के हमने रख दिया दो दिन के लिए फ्रीज़र में। फिर दो दिन बाद हम इसे निकाल लेंगे फ्रीज़र से। ये देखिए, आंवलों को फ्रीज़र से निकालने के बाद आधे घंटे के लिए हम ऐसे ही छोड़ देंगे ताकि उसमें जितनी भी बर्फ़ जमी हो, आइस जमी हो, वो पिघल जाए। देखिए उसके बाद आधे घंटे बाद देखिए कितने सॉफ्ट हो गए हैं। आंवलों को दबाने के बाद देखिए कितने अच्छे से दब रहे हैं। अब हम क्या करेंगे, इसे कट कर लेंगे। आप चाहें तो हाथ से भी इसे निकाल सकते हैं, इसके जो पीसेस हैं, लेकिन हम इसे कट करके निकालेंगे। बहुत आसानी से निकल जाएगा। ऐसे लगेगा कि आंवलों को हमने उबाला है, लेकिन हमने आज बना रहे हैं बिना गैस जलाए आंवला कैंडी, और ये बहुत ही टेस्टी है। और आप सब इसे एक रिक्वेस्ट है, यदि आपको आंवला कैंडी की रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, मेरे चैनल को सपोर्ट कीजिएगा, सब्सक्राइब कर लीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर भी कीजिएगा। ये देखिए हमने सारे आंवला को कट कर लिया है। इस तरह से सारे पीसेस हमने कट कर लिए हैं। अब आंवले को कट करने के बाद हम इन्हें निचोड़ लेंगे, क्योंकि इसमें बर्फ़ का पानी जमा हुआ है, तो इसे हम इस तरह से निचोड़ेंगे। यदि हम निचोड़ेंगे नहीं तो इसकी जो चाशनी है वो अच्छी बनेगी नहीं, और चाशनी अच्छे से नहीं बनने के कारण ये हमारी आंवला कैंडी स्वादिष्ट नहीं बनेगी। ये देखिए कितना बर्फ़ का पानी निकला है, इसे हम फेंक देंगे। अब हम लेंगे एक पतीला, बड़ा सा पतीला ले लेंगे, उसमें हम डाल देंगे इन आंवलों को, और अब हम डालेंगे इसमें चीनी। तो यहाँ पर हमने आधा किलो लिए थे आंवले, तो हम लेंगे एक किलो चीनी। अगर हम चीनी कम लेंगे तो इससे भी हमारी आंवला कैंडी स्वादिष्ट नहीं बनेगी, इसलिए आपको ध्यान रखना है कि हमें थोड़ी चीनी ज़्यादा ही रखना है। और अच्छे से हम इसे मिक्स करेंगे, और मिक्स करने के बाद इसे हम दो दिन धूप में रखेंगे ताकि चीनी जो है वो पिघल जाए। और यदि आपके यहाँ कम धूप आती हो या आती ही नहीं, तो आप क्या कीजिएगा, किचन में अनाज के डिब्बों में, चावल या आटे के डिब्बे में इसे इस तरह से रख दीजिएगा ताकि गर्माहट से चीनी पिघल जाए। और यदि धूप आती हो तो बहुत अच्छी बात है, तो आप इसे धूप में ही रखिएगा। धूप में रखने से बहुत ही जल्दी बन जाएगी, दो दिन लगेगा सिर्फ, और हमारी चीनी जो पिघल जाएगी। ये देखिए मैं आपको एक दिन बाद दिखा रही हूँ। ये देखिए अभी चीनी अच्छे से मेल्ट नहीं हुई है। अब हम इसे एक दिन के लिए और धूप दिखाएंगे ताकि चीनी जो अच्छे से पूरी तरह से मेल्ट हो जाए और हमारी चाशनी तैयार हो जाए और सारे आंवलों के पीसेस में चीनी का फ्लेवर आ जाए, मिठास आ जाए चीनी की। और देखिए अब दूसरा दिन है और हमें दिन में दो से तीन बार इसे अच्छे से मिक्स करना है ताकि सारे आंवले के पीसेस जो हैं चीनी में अच्छे से घुल जाए। ये देख, और यहाँ पर देखिए पूरी चीनी मेल्ट हो चुकी है, चाशनी रेडी हो चुकी है और सारे आंवलों के पीसेस में चीनी का स्वाद जा चुका है, अच्छे से भिग गई है चीनी। अब हम इसे क्या करेंगे, छान लेंगे।
ये देखिए, एक स्टेनर ले लेंगे, छन्नी ले लेंगे, इसमें हम सारी चाशनी को छान लेंगे और ये चाशनी इसे फेंकेंगे नहीं, इससे हम खट्टी मीठी चटनी बना सकते हैं। तो इसे फेंकिएगा मत, इस्तेमाल आप कर सकते हैं बहुत ही आसानी से। अब हम ले लेंगे एक बड़ी सी परात, उसमें हम इसे सुखाना है, तो जिसमें हम इसे अच्छे से फैला के रख सकें वैसा ले लीजिएगा, या एक कपड़ा ले लीजिएगा, उसमें आप इसे फैला दीजिएगा। और इसे हमें एक दिन धूप दिखानी है। और देखिए कितनी जूसी बनी है, मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ। ये देखिए अंदर तक इसमें जूस गया है, चाशनी गई है। ये बहुत ही टेस्टी बनती है, आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अब देखिए एक दिन हो गया है, हमने अच्छे से सुखा लिया है, अच्छे से सूख गई है। ये देखिए कितनी अच्छी लग रही है हमारी कैंडी और बहुत ही स्वादिष्ट है। आप एक बार ज़रूर बनाइएगा और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपको ये रेसिपी कैसी लगी। अब हम इसे एक दूसरे बर्तन में निकालेंगे, ट्रांसफ़र कर लेंगे और इसमें हम डालेंगे थोड़े से मसाले। और इसमें पहले हम डालेंगे पिसी हुई चीनी दो बड़ा चम्मच, और हम इसमें डालेंगे काला नमक, थोड़ी सी काली मिर्च और सौंठ का पाउडर यानी अदरक का पाउडर। इससे इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। ऑप्शनल है, यदि आप काली मिर्च डालना चाहते हैं तो डालिएगा, सौंठ डालना चाहते हैं तो डालिएगा, लेकिन इससे जो टेस्ट आता है वो बहुत ही अच्छा आता है, बहुत ही टेस्टी बनती है। और ये रही हमारी आंवला कैंडी। यदि आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर भी कीजिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपको ये रेसिपी कैसी लगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.